Hello everyone, welcome to my channel. तो आज सुबह सुबह आ गई थी बहुत भयंकर धुंध और आज सचमुच ये फॉगी है, आज ये स्मोक नहीं है। सुबह तो जब उठे थे ना तब तो दरवाज़ा भी नहीं दिख रहा था, बट अभी थोड़ी हल्की हो चुकी है। और इनको बाहर बाँध दिया था। तो ये है हमारी लाडो रानी, जो कि अभी हो चुकी है तीन महीने की। और ये आज भी कैमरा पर्सन ही है, जब भी देखती है ना फ़ोन तो बस मुंह ऐसे ही बना लेती है। और ये थोड़ी बेवकूफ़ सी लगती है <laughs> और इसको कोई प्यार भी नहीं करता, इसकी माँ भी नहीं करती इसको प्यार, सब इसको मारते हैं। गोमती, झूमर, चुन्नू मुन्नू, चुन्नू मुन्नू फिर भी थोड़ा बहुत इसको प्यार कर लेती है, बाकी सब इसको मारते हैं। और इधर चुन्नू मुन्नू को उनको साथ में बांध रखा था, गाय को साइड में लगा बांध रखा था और भैंस को भी बाहर नहीं निकाला था क्योंकि उसकी थोड़ी हेल्थ अभी सही नहीं चल रही है, तो उसको थोड़ा ठंड से बचाने के लिए ना उसको अभी तक छप्पर में रखा हुआ था। और अभी थोड़े दिन पहले ना भाई ये गुलदाउदी लेके आया था, तो इसमें इतने छोटे छोटे है लेकिन अभी भी इस पर फूल आ गए। और लेके तो बीस से आया था बट कुछ जल गई और ये थोड़ी बहुत बची है। और इनके ऊपर अभी ना छोटे छोटे पे फूल आ रहे हैं। और इधर ना हमने एक जेड प्लांट को अभी ना रिपोर्ट किया था, तो इसको हम थोड़े दिनों के बाद बोनसाई में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि इसका स्टेम जो है वो बहुत थोड़ा मोटा हो चुका है। और अभी फूल वूल आने शुरू हो गए हैं। और रात को हमारी जो भैंस थी ना वो खुला गई थी क्योंकि हमारी जो नेबर है उनकी शादी थी और उनके डीजे बज रहा था रात को, तो उसने यहाँ पे ना थोड़ी उधम मचा दी। और ये जो पत्थर चट्टा था ना ये पहले गमले में लगा हुआ था, बट भाई ने जब से इसको लगाया ना तब से हमारी भैंस दो बार खुली है और दोनों ही बार उसने ना इसको तोड़ा है। तो इस बार तो इसने इसके ऊपर से ही उड़ा दिया है। और अब मैंने इसको ना इस लीली के साथ लगा दिया। ये पहले यहीं पे लगा हुआ था लेकिन मेरे भाई को थोड़ा वो हो रहा था तो उसने उसको यहाँ से निकाला और वहाँ मिट्टी में दबा दिया। और इसका ये होता है जहाँ भी इसकी पत्ती गिर जाती है तो ये वहाँ पे ही नया इसका पौधा बन जाता है। तो देखते हैं अब यहाँ पे लगेगा नहीं लगेगा। और ये जो है ये इस बार लेके आई थी रितु नेपाल से, वो इसको लेके तो लास्ट ईयर भी आई थी बट लास्ट ईयर वो लगा नहीं क्योंकि उनको दस दिन वहाँ पे दिल्ली में रुकना पड़ गया था। और ये कुछ डंडियाँ वो लेके आई थी, अब ये पता नहीं कौन सा पौधा है, जब इसमें थोड़ी पत्तियाँ निकल जाएगी तो पता लगाएंगे कि ओ हो इस पर तो एक आधी पत्ती निकल रही है लेकिन ये बहुत छोटी है। खैर जब ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो नाम भी इसका पता लग ही जाएगा कि ये कौन सा पौधा है, तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि कौन सा पौधा था। और ये हमारी चमेली की बेल है जो काफ़ी नीचे लटक रही है, उस पर अभी फूल भी खूब आ गए हैं और हम इन फूलों का अच्छे से यूटिलाइज़ भी कर रहे हैं। भगवान जी को खूब चढ़ाते हैं क्योंकि हनुमान जी को चमेली पसंद होती है। तो इधर रसोई में माते ने छाछ बना ली थी और अभी ये निकाल रही है मक्खन। और क्योंकि हमारे सिर्फ हम भैंस का जो दूध है ना, उसी का मक्खन निकालते हैं। तो और हम जब बचपन से ना हमने भैंस का ही मतलब खाया है, गाय का बहुत ही बहुत ही कम चांस ऐसे रहे हैं जब हमने गाय का घी और ये सब यूज़ किया है। अदरवाइज़ हम हमेशा से भैंस का ही दूध रखते हैं घर पे। तो ये है हमारे दो दिन का मक्खन। और इधर बन रही थी माते के लिए सब उसकी खीर। और ये जो बीज है ना, ये मुझे रुचिका के घर से मिले हैं। और इनको ना मैं सेकने वाली थी क्योंकि लास्ट ईयर ना ना पूनम के ससुराल से बीज आए थे तो उन्होंने बहुत ही अच्छे सेके थे, तो खाने में बहुत टेस्टी था। तो इस बार फिर मुझे भी लगा कि यार बनाते हैं, तो ये रुचिका के घर से आ गए थे बीज। फिर मैंने पूनम से पूछा, मैंने कहा कि वो कैसे किए थे, तो उसने अपनी सासू माँ से पूछ के मुझे बताया कि उन्होंने पहले ना इसको लस्सी के अंदर ना थोड़ा भिगोया था। तो उन्होंने कहा कि थोड़ी लस्सी लेना और उसमें थोड़ा नमक ऐड करना और फिर उसके अंदर बीजों को डाल के ना थोड़ी देर के लिए रख देना। थोड़ी देर मीन्स एक दो मिनट के लिए, ऐसा नहीं आधा घंटा पौन घंटा या एक घंटा नहीं, पाँच सात मिनट के लिए कहा था उन्होंने कि इसमें रख दो और इससे क्या होगा थोड़ा ये ना साल्टी फ्लेवर फ्लेवर आ जाएगा उसका। तो मैंने भी ठीक वैसे ही किया और मैंने इसके अंदर डाल के ना उन बीजों को रख दिया। और शाम को गायों के लिए ना खेत से चारा आ गया था। तो हमारे जो छप्पर है ना ये काफ़ी ऊपर है, तो ट्रैक्टर आराम से इसके अंदर घुस जाता है। तो इसको अंदर घुसा दिया था और अंदर दो आदमी थे, उन्होंने इसको खाली कर दिया और जाते वक्त इसमें ना जो गोबर की खाद पड़ी है वो लेके चले जाएंगे। और जो हमारी जो जो मतलब गाय और ये थी ना, इतना हमारे यहाँ पे स्पेस था नहीं क्योंकि ट्रैक्टर को अंदर मोड़ना भी था, तो इसलिए झूमर को हम ना रुचिका के घर पे बांध दिया था और चुन्नू मुन्नू लाडो को साथ में बांध दिया था। अब क्योंकि ट्रैक्टर को बैक लगाना ना ये भी एक आर्ट है, मतलब हर किसी को नहीं आती है। हर कोई ट्रैक्टर ट्रैक्टर तो खाली शायद बैक लगा ले, बट जब उसके साथ ट्राली होती है ना तो आप इतने ईजीली ना उसको बैक नहीं लगा पाते हो जब तक आप इतने मतलब एक्सपर्ट नहीं हो इसको करने में। तो आज तो खैर ड्राइवर था तो उन्होंने आराम से इसको बैक लगा दिया। और।